सर मैं थोड़ा परेशान हूँ सरकार थोड़ी।
देखो, जो सबसे बड़ी परेशानी है, बार बार जन्म बार बार मरण, उस पर तो कोई ध्यान नहीं दे रहा। एक उपाय है कि अब एक बार मृत्यु हो, दोबारा न मरना पड़े, दोबारा हमको जन्म मरण के चक्र से श्री कृष्ण चरणों का आश्रय लेकर निरंतर नाम जप भजन, हम इसके लिए बैठे हैं। जुकाम बुखार कैंसर और किडनी के लिए तो अस्पताल खोले हैं बड़े बड़े, समझ रहे हो हमारी बात? तुम आए हो, सच्चाई की बात सुनो। भगवान ने कृपा करके मानव देह दिया है। हमारे जो कुछ पाप कर्म हैं, कुछ अच्छे कर्म हैं, दोनों से मिलकर शरीर बना है। पाप कर्म का फल ये दुख रूप में आता है, अच्छे कर्मों का फल सुख रूप में आता है। अब हमको भजन करके इससे मुक्त होना है यार। बार बार जन्म, बार बार मरण, बार बार दुख, ये बात सुनाने के लिए हम बैठे हैं कि तुम भवरोग से मुक्त हो जाओ, तुम सारे दुखों से मुक्त हो जाओ। वो उपाय भगवान की शरण में हो। गीता जी में भगवान कह रहे हैं, मामेव ये प्रपद्यन्ते माया में ताम तरम। भैया अगर भगवान का नाम जप करोगे, भगवत आश्रित रहोगे तो दुख आएगा जैसे है, पर वो पीड़ा इतना नहीं देगा कि आप परेशान हो जाओ। संतों के पास जाया जाता है भगवत प्राप्ति के लिए। ए रोग आदि के लिए तो पैसा लगाओ, औषधियां ले लो। हम सच्चाई की बात कहते हैं, नाम जप करो, भगवान के आश्रित रहो, वही संभालते हैं, वही संभालते हैं। ये साधु महात्मा के पास जो जैसे नहीं कि राख दे दी, जंतुर दे दी, कुछ नहीं भैया। सच्चाई की बात समझो। कोई महीना दो महीना चार महीना अनुष्ठान करे तो छोटी मोटी सिद्धियां आ जाती हैं। ग्यारह वर्ष की अवस्था से बाबा जी हैं, और देखो बुढ़ापा आने वाले आते हैं, धीरे धीरे जाले के समय धोखे में मत फंसो। श्री कृष्ण श्री कृष्ण राधा राधा, असलियत बात यही है।